नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में निकली बम्पर सरकारी भर्ती 2020। तो ये पोस्टें जो भरी जाएंगी ये LANGUAGE TEACHER की पोस्टें भरी जाएंगी। तो मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर LANGUAGE TEACHER की रिक्रूटमेंट कब होगी। तो ये टोटल पोस्टें जो इन्होंने निकाली हैं ये दो सौ उनतीस पोस्टें जो हैं निकाली हैं इन्होंने LANGUAGE TEACHER की। तो इनके लिए इन्होंने क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी है इन पोस्टों को भरने के लिए, इसके बारे में पूरी जानकारी बताएंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म भरने की कितनी फीस लगेगी और कब जो है एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे, क्या सैलरी दी जाएगी, ये पोस्टें कॉन्ट्रैक्ट में भरी जाएंगी या रेगुलर बेसिस के ऊपर, पूरी जानकारी बताएंगे। और साथ में इसमें जो इन्होंने सिलेक्शन प्रोसेस बता रखा है, कितने जो है आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे रिटन एग्जाम में, तो उसके बारे में भी पूरी डिटेल में जानकारी बताएंगे। तो वीडियो पर एंड तक बने रहें, तभी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन सही से मिल पाएगी। उससे पहले अगर आप हिमाचली हैं तो इस चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशन हमारे चैनल द्वारा मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये एडवर्टाइजमेंट निकाली गई है Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur की तरफ से। तो आप देख सकते हैं 18 जून 2020 को ये एडवर्टाइजमेंट निकाली गई है। एडवर्टाइजमेंट नंबर भी आप देख सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन फॉर्म जो भरना स्टार्ट होंगे तो आप ये ध्यान रखें, या इस जो ये एडवर्टाइजमेंट है इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो वीडियो को पॉज करके। 22 जून 2020 से एप्लीकेशन फॉर्म भरने स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट जो है ये 21 जुलाई 2020 है। तो ये आप ध्यान रखें। और जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे वो कौन सी वेबसाइट से भरे जाएंगे, ये ऑफिशियली वेबसाइट है, इन्होंने बता रखी है W W dot H P S S S B dot H P dot G O V in. इस वेबसाइट में जाकर जो है आप एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हो। तो आगे इन्होंने बता रखा है कि जो आपके लिए इसेंशियल क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस के बारे में बताया है, डेट फॉर डिटरमाइनिंग एलिजिबिलिटी, जो आपका कोई भी एक्सपीरियंस होगा या कोई भी क्वालिफिकेशन होगी वो आपकी 21 जुलाई 2020 से पहले जो है आपको सबमिट करना है अपना ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन फॉर्म, और इससे पहले जो है आपकी क्वालिफिकेशन जो है कंप्लीट होनी चाहिए। और एज की बात करें तो ये पोस्टें जो इन्होंने मिनिमम जो सॉरी एज रखी है वो 18 रखी है और मैक्सिमम एज 45 साल रखी है। तो इसके बीच में आपकी एज होनी चाहिए। तो आगे बताते हैं हम आपको। तो ये आप देख सकते हैं कि LANGUAGE TEACHER की ये पोस्टें इन्होंने बता रखी हैं। तो ये एलिमेंट्री एजुकेशन डिपार्टमेंट में भरी जाएंगी। तो इस पोस्ट ये पोस्टें जो हैं ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भरी जाएंगी। आपको सैलरी जो दी जाएगी 10,300 से लेकर 34,800 प्लस आपको 3200 ग्रेड पे दिया जाएगा। तो मैं जो है पीडीएफ को स्क्रॉल करता जाऊंगा, तो आप जो है देख लें डिस्ट्रिक्ट वाइज कितनी पोस्टें इन्होंने कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूट करी हुई हैं। अगर मैं एक एक पोस्ट बताने लगा तो टाइम ज़्यादा वेस्ट होगा और वीडियो लंबी बन जाएगी, तो आप जो है वीडियो को पॉज करके या स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हैं। तो इन्होंने सभी डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में बता रखा है। सबसे पहले बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट है, तो इसमें इन्होंने 11 टोटल पोस्टें रखी हैं। चंबा डिस्ट्रिक्ट है नेक्स्ट, 29 पोस्टें हैं। हमीरपुर में एक पोस्ट है, कांगड़ा में 50 पोस्टें हैं, किन्नौर में 3 पोस्टें हैं, कुल्लू में 10 पोस्टें हैं, लाहौल एंड स्पीति में 6 पोस्टें हैं, मंडी में 37 पोस्टें हैं, शिमला में 31 है, 31, और आगे जो सिरमौर है इसमें 24 हैं, सोलन में 12 हैं और ऊना में 15 हैं। तो टोटल जो है दो सौ उनतीस पोस्टें जो हैं ये LANGUAGE TEACHER की भरी जाएंगी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर। तो आगे बताते हैं पूरी जानकारी। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें इन्होंने बताया है कि आपकी बीए होनी चाहिए with Hindi as an elective subject और 2 ईयर आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए एलिमेंट्री एजुकेशन का, और बीए होनी चाहिए एटलीस्ट 50% के साथ विद हिंदी होनी चाहिए, 1 year bachelor in education BEd होनी चाहिए, और BA with at least 45% marks with Hindi as an elective subject and 1 year bachelor in education BEd in accordance with NCTE. Next, BA with at least 50% marks with Hindi as an elective and 1 year bachelor education BEd special education, और Prabhakar honors in Hindi with 50% marks followed by BA examination English and one additional subject with 50% marks from recognized university and 1 year bachelor in education BEd, और MA Hindi with at least 50% marks from a recognized university and 1 year bachelor in education BEd. तो जो ये इन्होंने पोस्टें के हिसाब से जो ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो इन्होंने बताई है, तो ये जो इन्होंने बताई है इन और करके जो बताई है इन्होंने, इनमें से कोई भी आपकी एक क्वालिफिकेशन जो है होनी चाहिए। और नीचे जो इन्होंने सभी के लिए जो कंपल्सरी क्वालिफिकेशन रखी है ऐड करके इन्होंने बता रखा है यहाँ पे, आपका जो है LANGUAGE TEACHER का टैट जो है वो क्वालिफाई होना चाहिए, जो कि Himachal Pradesh board of school education Dharamshala जो कंडक्ट करवाता है उसमें आप पास होने चाहिए। और जो provide that the incumbents who have already qualified the TET conducted by the HP Subordinate Service Selection Board shall also be eligible subject to the condition. तो जो टैट जो कंडक्ट करवाते हैं ये HP Subordinate Services Selection Board, तो वो भी एलिजिबल हैं। तो उस वो इन्होंने बता रखा है कि जो ये लेटर नंबर है NCTE, ये देख लें आप। और रिलैक्सेशन भी दी जाएगी 5% category wise S C, S T, O B C, P H category के लिए हिमाचल प्रदेश के हैं, तो ये आप देख सकते हैं। तो मोड ऑफ सिलेक्शन की बात कर लेते हैं। तो आपका 85 मार्क्स का रिटन टेस्ट होगा तो और 15 मार्क्स की आपकी इवैल्यूएशन होगी। तो इवैल्यूएशन के बारे में बताएंगे तो 85% जो मार्क्स होंगे, सॉरी, तो इसके बारे में बता देते हैं हम आपको रिटन एग्जाम के बारे में। तो 170 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, एमसीक्यू होंगे, इसमें हर क्वेश्चन जो होगा वो हाफ मार्क्स का होगा। तो टोटल 170 क्वेश्चन होंगे। तो इसमें जो आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे सब्जेक्ट या field concern prescribed essential qualification जो आपकी होगी, जैसे LANGUAGE TEACHER है तो हिंदी इन्होंने मांगा है तो उस हिसाब से जो है ये क्वेश्चन पूछेंगे are and P rule के रिगार्डिंग, और ये 120 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो नेक्स्ट जो 50 क्वेश्चन बच गए ये general knowledge including general knowledge जो हिमाचल प्रदेश की होगी, करंट अफेयर की, everyday science, logical reasoning, social science, general English and general Hindi of matric standard के हिसाब से ये 50 क्वेश्चन पूछेंगे। तो टोटल 170 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, 85 मार्क्स के ये रिटन एग्जाम होगा। ईच क्वेश्चन जो होगा वो हाफ मार्क का होगा, तो ये आप ध्यान रखें। तो नेक्स्ट इवैल्यूएशन की बात कर लेते हैं। जो 15 मार्क्स होते हैं वो डॉक्यूमेंटेशन के होते हैं, आप सभी को पता होगा। तो ये इन्होंने बता रखे हैं कि कौन-कौन से सर्टिफिकेट होते हैं। तो आपकी जो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हिसाब से जो है ये मार्क्स देंगे, जो कि 2.5 मार्क्स जो हैं ये होते हैं। तो जो आपका सर्टिफिकेट इशू होना चाहिए वो कंसर्न्ड यूनिवर्सिटी और बोर्ड के हिसाब से जो है वो इशूड होना चाहिए, ये आप ध्यान रखें। तो नेक्स्ट जो सर्टिफिकेट है ये बैकवर्ड एरिया और पंचायत एरिया के हिसाब से जो सर्टिफिकेट बनता है उसके एक मार्क्स मिलेगा आपको। और लैंडलेस फैमिली जो कि जिनकी लैंड जो है लेस देन 1 हेक्टेयर होगी उसका सर्टिफिकेट बनता है, उसका एक मार्क्स मिलेगा। और जो नॉन एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट होता है इसका एक नंबर मिलेगा। Differentially abled person with more than 40% impaired disability इसके लिए एक मार्क्स मिलेगा, ये सर्टिफिकेट अगर आपका बनता है तो। एनएसएस और एनसीसी का अगर सर्टिफिकेट है तो उसका एक एक मार्क मिलेगा। नेक्स्ट जो है अगर बीपीएल फैमिली से हो आप बिलोंग करते हो तो 2 मार्क्स मिलेंगे। और अगर आप डिवोर्स्ड डिस्टिट्यूट सिंगल वुमेन हो तो एक मार्क्स मिलेगा। सिंगल डॉटर हो तो एक मार्क्स मिलेगा। इसके सर्टिफिकेट आपको बनवाने होंगे तभी आपको जो है ये डॉक्यूमेंटेशन में मार्क्स मिलेंगे। तो अगर आपने कोई 6 मंथ्स ड्यूरेशन की अगर कोई ट्रेनिंग की है तो उसके आपको एक मार्क्स मिलेगा। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है मैक्सिमम 5 साल का तो आपको 2.5 मार्क्स मिल जाएंगे। अगर आपके पास एक मा-, एक साल का है तो 0.5 मार्क्स आपके मिलेंगे। तो मतलब कि हर जितने साल का आपके पास होगा उसको 0.5 मार्क्स के हिसाब से आप मल्टीप्लाई करते हैं तो उस उतने जो है आपके मार्क्स जो है लग जाएंगे। पर मैक्सिमम ये ध्यान रखें कि 5 इयर्स जो है इन्होंने बता रखा है। तो आगे बताते हैं जानकारी।
एग्जामिनेशन फ़ीस के बारे में बताते हैं हम। तो जो जनरल कैटेगरी है उसके लिए थ्री सिक्सटी रुपीज़ लगेंगे एप्लीकेशन फॉर्म भरने के पर पर्सन। और जो general IRDP physically handicapped और freedom fighter ward of ex service man of Himachal Pradesh है उनके लिए एक सौ बीस रुपये लगेंगे, वन ट्वेंटी। और जो S C S T O B C B P L Himachal Pradesh के हैं उनके लिए एक सौ बीस लगेंगे। और जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं ex service man of Himachal Pradesh, तो उनके लिए कोई फीस नहीं रखी गई है। तो जो मोड ऑफ पेमेंट रहेगा वो ऑनलाइन पेमेंट गेटवे की तरह से रहेगा। तो आप इसमें जो है क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग के थ्रू जो है आप पेमेंट कर सकते हैं और ऑफलाइन पेमेंट नहीं होगी, इन्होंने बता रखा है। और अगर आपको कोई इंक्वायरी है तो आप इन नंबर्स पर जो है आप कॉल करके पता कर सकते हो सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे तक। अगर कोई आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो इन नंबर्स का, ताकि आपको कोई दिक्कत आए तो आप इन पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये थी आज की लेटेस्ट अपडेट हिमाचल प्रदेश में जो सरकारी नौकरी निकली है, दो सौ उनतीस पोस्टें ये भरी जाएंगी LANGUAGE TEACHER की। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी पता लग सके कि हिमाचल प्रदेश में बम्पर भर्ती निकली है LANGUAGE TEACHER की। तो इसके फॉर्म जो है आप ध्यान रखें कि बाईस जून से स्टार्ट होंगे भरने और इक्कीस जुलाई जो है लास्ट डेट है, तो ये ध्यान रखें आप। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को आप लाइक करें और चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की कोई भी सरकारी नौकरी की नोटिफिकेशन निकले तो वो आपको इस चैनल के माध्यम से मिल सके और जल्द से जल्द आप फॉर्म भी भर सके। तो अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।